विहंगम योग संस्थान की तरफ से 27 और 28 अक्टूबर को विशाल कार्यक्रम का आयोजन है। ये आयोजन किस तरह का है और इस आयोजन में क्या-क्या होगा और कौन-कौन लोग शामिल होंगे, आपको बताना चाहते हैं कि पच्चीस हज़ार किलोमीटर की एक यात्रा शुरू हुई है कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, और यात्रा 27 अक्टूबर को बलिया पहुंचेगी, जिसमें स्वयं महाराज जी शामिल रहेंगे। स्वतंत्र देव जी महाराज की कृपा से विज्ञान देव जी महाराज इस यात्रा को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और ये यात्रा भृगु क्षेत्र में पहुंचेगी, जिसको लेकर विहंगम योग संस्थान की तरफ से तैयारी चल रही है। इस तैयारी में क्या है, जैसा जो जानकारी मुझे मिली है कि रक्तदान शिविर का भी आयोजन है, जिसमें उनके भक्त और शिष्य भारी संख्या में रक्तदान करेंगे। जी, कैसा कार्यक्रम है? पूरा परिचय।
ये विहंगम योग संस्थान का एक बड़ा ही अद्भुत समय आने वाला है। सौ वर्ष पहले हमारे स्वामी जी ने इस विहंगम योग संस्थान की स्थापना किया था। उसी का शताब्दी समारोह समारंभ समारोह होने वाला है, जो स्वर्वेद महामंदिर उमरहा वाराणसी में होगा। भारत की हमारे आध्यात्मिक राजधानी है, वहाँ पे बन रहा है जो स्वर्वेद महामंदिर निर्माण, उसी के उसी के निमित्त ये शताब्दी समारोह समा, समारंभ महोत्सव और पच्चीस हजार कुंडीय स्वर्वेद ज्ञान महायज्ञ के निमित्त राष्ट्रव्यापी संकल्प यात्रा सदगुरु सदाफल देव विहंगम संस्थान के अध्यक्ष, स्वर्वेद कथा के प्रवर्तक सदगुरु उत्तराधिकारी सुपूज्य संत प्रवर के सानिध्य में कश्मीर से कन्याकुमारी तक सत्रह जुलाई से ये यात्रा प्रारंभ हुई है और वो भृगु नगरी बलिया में 27 अक्टूबर सायं पाँच बजे पहुंचने वाली है। इसके, इस संकल्प यात्रा के हम साक्षी बनने जा रहे हैं। सुपूज्य संत प्रवर एक ऋषि कुल के पुत्र हैं, देवदूत के रूप में भारतवर्ष के हर प्रांत में विहंगम योग का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आपके प्रवचन में मुख्य रूप से दो संकल्प संदेश रूप में प्रचारित होते हैं। चलो दीप वहां जलाएं जहां अभी अंधेरा है, और दूसरा है हम सबका संकल्प महान स्वर्वेद महा स्वर्वेद महामंदिर निर्माण। ये स्वर्वेद महामंदिर अद्भुत है। इसके निर्माण इसके निर्माण का मतलब है एक दिव्य मानव का निर्माण, एक परम पिता परमेश्वर का निर्माण, आध्यात्मिक राज्य के निर्माण के निमित्त यह महामंदिर मील का पत्थर बनने जा रहा है। उसी के उपलक्ष्य में हमारे स्वर्ग हमारे संत प्रवर, सुपूज्य संत प्रवर श्री विज्ञान देव जी महाराज की यात्रा भृगु नगरी में आ रही है। इसलिए आप सबसे हमारा अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे महान संत जिन्होंने 17 जुलाई से पच्चीस हज़ार किलोमीटर की यात्रा कर भृगु नगरी में पहुंच रहे हैं, उनका स्वागत और अभिनंदन किया जाए। इसलिए आप सभी अध्यात्म प्रेमियों और शिष्य, संत समाज के शिष्य और अध्यात्म प्रेमियों से हमारा करबद्ध प्रार्थना है, निवेदन है कि निश्चित रूप से इस ऐसे महान संत का आप स्वागत करें, अभिनंदन करें, जो कि 27 जुलाई को महर्षि सदाफल देवाश्रम मिड्ढा में पहुंचने वाली है। यहाँ पर पहुंचकर उनका दिव्य संदेश का श्रवण किया जाए। ये महामंदिर क्या है, क्यों बन रहा है, इसमें आप सबका कल्याण निहित है, क्योंकि वहाँ पहुँचने के मात्र से ही आपके अंदर एक अलग तरह के संस्कार पैदा होने लगेंगे और आप इस वहाँ पहुँचेंगे तो ऐसे अद्भुत अद्भुत योग के बारे में आप सत्य रूप से सत्य रूप से जान सकेंगे कि ये विहंगम योग है क्या। इस विहंगम योग के द्वारा हम उस परम पिता परमेश्वर को प्राप्त कर लेंगे। इसके लिए उस साधना स्थली स्वर्वेद महामंदिर में पहुंचना होगा, जो कि 17-18 दिसंबर को माननीय प्रधानमंत्री द्वारा इसका उद्घाटन होने जा रहा है। इसी के लिए पूरे हिंदुस्तान में लोगों को आमंत्रित करने के लिए हमारे संत प्रवर, सुपूज्य संत प्रवर जी इस बलिया में भी आगमन इनका हो रहा है। इसलिए आप सबसे अनुरोध है कि निश्चित रूप से बलिया में इस कार्यक्रम में पहुँचे। और दूसरी खास बात, संत प्रवर जी का 28 अक्टूबर को जन्मोत्सव बलिया में मनाया जा, जाएगा। और ये बलिया में जो रक्तदान शिविर जो होगा ये अद्भुत होगा, इसलिए कि उनके जन्मोत्सव पे कई वर्षों से ब्लड डोनेशन का कैंप पूरे विश्व भर में चलता आ रहा है। और पिछले वर्ष हमने पूरे हिंदुस्तान, हिंदुस्तान के शिष्य समाज द्वारा 4000 से अधिक यूनिट का रक्त दिया गया था। और इस बार तो बलिया में संत प्रवर खुद उपस्थित रहेंगे। इसलिए बलिया इस भृगुनगर के वासियों से मेरा करबद्ध प्रार्थना है कि उनके जन्मदिन पे जो इतना बड़ा रक्तदान महादान का कार्यक्रम हो रहा है उसमें निश्चित रूप से पहुँचे और उनके सम्मान के साथ उनका आ, आ, स्वागत करें, अभिनंदन करें। यही मेरा आपसे आग्रह।
तो आपने अजय राय जी को सुना। अजय राय जी ने कहा देव जी महाराज का जन्मदिन बलिया में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाएगा 28 अक्टूबर को, जैसा कि अजय राय जी ने बताया। और कार्यक्रम कई हैं और उस यात्रा की जो 27 जुलाई से जो यात्रा निकली थी वो 27 अक्टूबर को बलिया पहुंचेगी, जिसको लेकर विहंगम योग संस्थान की तरफ से खास तैयारी है। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक लेते हैं जुड़े रहे हमसे Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।